ऐसे हुआ गणेश जी का जन्म गणेश चतुर्थी की कथा के अनुसार, एक बार माता पार्वती ने सनान के लिए जाने से पूर्व अपने शरीर के मैल से एक सुन्दर बालक को उत्पन्न किया और उसे गणेश नाम दिया. पार्वती जी ने उस बालक को आदेश दिया कि वहां किसी को भी अंदर ना आने दे ऐसा कहकर पार्वती जी अंदर नहाने चली गई जब भगवान शिव वहां आए तो बालत ने उन्हें अंदर आने से रोका और बोले अंदर मेरी मा नहा रही है आप अंदर नहीं जा सकते शिव जी ने गणेश जी को बहुत समझाया कि पारवती मेरी पत्मी है पर गणेश जी नहीं माने तब शिव जी को बहुत गुसा आया और उन्होंने गणेश जी की गरदन अपने त्रिशूल से काट दी और अंदर चले गए जब पार्वती जी ने शिवजी को अंदर देखा तो बोली कि आप अंदर कैसे आ गए मैं तो बाहर गणेश को बिठा कर आई थी तब शिवजी ने कहा कि मैंने उसको मार दिया तब पार्वती जी रोधर रूप धारन कर लिया और कहा कि जब आप मेरे पुत्र को वापस जीवित करेंगे तब ही मैं यहां से चलूँगी अन्यता नहीं शिवजी ने पार्वती जी को मनाने की बहुत कोशिश की पर पार्वती जी नहीं माने सारे देवता एकत्रित हो गए सभी ने पार्वती जी को मनाया पर्वे नहीं माने तब शिवजी ने विश्णु भगवान से कहा कि किसी ऐसे बच्चे का सिर लेकर आये जिसकी मा अपने बच्चे की तरफ पीट करके सो रही हो विश्णु जी ने तुरंट गरूर जी को आदेश दिया कि ऐसे बच्चे की खोज करके तुरंट उसकी गर्दन लाई जाए गरूर जी के बहुत खोजने पर एक हतिनी ही ऐसी मिली जो की अपने बच्चे की तरफ पीट करके सो रही थी गरूर जी ने तुरंथ उस बच्चे का सिर लिया और शिवजी के पास आ गए शिवजी ने वह सिर गणेश जी के लगाया और गणेश जी को जीवदान दिया साथ ही यह वर्दान भी दिया कि आज से कहीं भी कोई भी पूजा होगी उसमें गणेश जी की पूजा सर्वप्रथम होगी इसलिए हम कोई भी कार्य करते हैं तो उसमें हमें सबसे पहले गणेश जी की पूजा करनी चाहिए अन्यथा पूजा सफल नहीं होती झाल झाल झाल